हेलो एवरीवन, नजरें अब स्क्रीन पे। मैं रुद्र प्रताप सिंह आप सभी का मैथमेटिक्स फैकल्टी आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल अद्वैत एजुकेशन पे। आशा करता हूं कि आप सभी मस्त होंगे, जबरदस्त होंगे, घर पे होंगे और सुरक्षित होंगे एंड जबरदस्त तरीके से अपने पढ़ाई भी कर रहे होंगे। तो पॉलिनोमियल का लेक्चर अपन ने काफी जबरदस्त तरीके से कंप्लीट किया, चाहे कंसेप्ट वाइज देखा जाए या फिर कंटेंट वाइज देखा जाए, नंबर्स ऑफ क्वेश्चंस देखा जाए, हर चीज भरपूर मात्रा में आपको मिला है। और वैसे ही अपन स्टार्ट करने जा रहे हैं और अग्रसर होने जा रहे हैं नेक्स्ट चैप्टर की तरफ, जो है आपका LETB। LEDTB की बात नहीं कर रहा हूं मैं, LETB की बात कर रहा हूं, linear equations in two variables. इसके बारे में अपन चर्चा करने वाले हैं। और ये चैप्टर बहुत सारे बच्चों को बहुत हार्ड लगता है, उनको बहुत डिफिकल्ट लगता है, उनसे क्वेश्चन सॉल्व नहीं होता, वर्ड प्रॉब्लम में तो बाबा रे बाबा खत्म नहीं। लेकिन मैं आपसे प्रॉमिस करता हूं कि जैसे आपको पॉलिनोमियल मैंने डील कराया, जैसे आपको पॉलिनोमियल को मैंने फील कराया, जैसे मैंने पॉलिनोमियल को विजुअलाइज कराया, इस चैप्टर को भी अपन उतने ही इजी तरीके से, उतने ही आसान और एकदम इजी तरीके से कवर करने वाले हैं। इनका मस्त तरीके से अपन नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस करने वाले हैं। कंसेप्ट वाइज तो आपको पता चल गया होगा कि अपना कंसेप्ट किस लेवल का है, कैसे आपको डिलीवर किया जाता है, या फिर अद्वैत एजुकेशन का कोई भी फैकल्टी आकर यहां पे अगर आपको अपना कंटेंट प्रदान कर रहा है, आपको कंटेंट अपना दे रहा है और डिलीवरी जो दे रहा है अपना वो किस लेवल से दे रहा है। फ्री मतलब ऐसा नहीं है कि हम लोग कुछ भी कर रहे हैं, ठीक है। तो आइए अब स्टार्ट करते हैं और स्टार्ट करने जा रहे हैं अपन। आपको दिख रहा होगा मस्त तरीके से मेरे बैकग्राउंड में जबरदस्त तरीके से लिखा हुआ है क्लास टेंथ चैप्टर आपका linear equations in two variables, lecture आपका वन है, टॉपिक है व्हाट इज LETB और यहां पे लिखा हो बेसिक पॉइंट। तो यहां पे आपको फील यहीं से आ जानी चाहिए कि सर किस लेवल से स्टार्ट करने वाले हैं, कहां से स्टार्ट करने वाला। मैंने क्या लिखा पहला पॉइंट, व्हाट इज LETB यानी what is linear equations in two variable, इसके बारे में अपन चर्चा करने वाले हैं। तो आपको यहां से पता होनी चाहिए कि सर कितना बेसिक से उठाएंगे, और आपको पता चल गया होगा पॉलिनोमियल से। जिस बच्चे ने भी पॉलिनोमियल का मेरा लेक्चर बेटा अटेंड कर लिया होगा उसको पता चल गया हो कि अद्वैत एजुकेशन पे किस लेवल से आपको कंटेंट और कंसेप्ट विजुअलाइज और आपको दिया जा रहा है, प्रोवाइड किया जा रहा है, ठीक है जी। तो व्हाट इज LETB यानी आपको एकदम बेसिक से उठा के एकदम टॉप पे ले जाने वाला हूं मैं, एकदम बेसिक से स्टार्ट कर एकदम बेसिक से, व्हाट इज LETB से, इसमें इसके भी बेसिक्स पॉइंट अपन जानेंगे। देन अपन अग्रसर होंगे किस पे, linear equation in two variables and pair of linear equation in two variables पे, ठीक है जी। तो आइए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आके सब्सक्राइब बटन पे हिट कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को हिट करना ना भूलें। और एक बहुत बड़ा आपको सरप्राइज मिलने वाला है, बहुत बड़ा एक नोटिफिकेशन आपके पास में लेके आने वाला हूं, बहुत जल्द लेके आने वाला हूं, थोड़ा सरप्राइज रखना है इसको, ठीक है, और जबरदस्त तरीके से आपको बताने वाला हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एलईटीवी। और उससे पहले बहुत सारे मेरे स्टूडेंट रहे हैं जहां मैं पिछले प्लेटफॉर्म पे पढ़ाता था, जहां पे वहां के काफी अच्छा रिजल्ट रहा उनका जबरदस्त तरीके से, 95, 96, 92, 95, 95, 85, 82 एंड कुछ बच्चों का उस लेवल से रिजल्ट नहीं आया, अपने रिजल्ट से वो निराश हैं, तो उनके लिए मैंने नोटिफिकेशन जारी किया है कि अगर आप अपने रिजल्ट से सेटिस्फाई नहीं है देन आप अपना इंप्रूवमेंट भर सकते हैं। और उस इंप्रूवमेंट का पेपर जो होने वाला है 15 अगस्त से लेकर 15 अगस्त से लेकर और 15 सितंबर के बीच में कंडक्ट करवाया जाएगा, ठीक है। तो उसके लिए भी मैं कुछ लेने वाला लेके आने वाला हूं। ऐसे बच्चों को मैं अकेला नहीं छोड़ूंगा। मैं बोलता हूं ना, जिससे भी मैं कनेक्शन बनाता हूं, दिल तो दिल का बनाता हूं, तो उनको अकेला मैं नहीं छोड़ूंगा। उनको ऐसे ऐसे अगर ऐसे विपत्ति में अकेले छोड़, छोड़ना सही नहीं है, तो उनके लिए मैं कुछ ना कुछ जरूर करूंगा और उनके लिए बहुत बड़ा एक सरप्राइज आने वाला है बहुत जल्द, ठीक है जी। तो आइए स्टार्ट करते हैं एलईटीवी यानी linear equations in two variables, और इसमें लेक्चर नंबर वन। अब प्लीज बेटा, अगर आपको लीनियर इक्वेशन बहुत हार्ड लगता है ना, बहुत हार्ड लगता है ना, तो प्लीज मेरे लेक्चर वन से लेकर और जितने भी लेक्चर आना है प्लीज बस फॉलो करो, फॉलो करो बोला। और अगर आप फॉलो कर रहे हो तो ये सात नंबर आपके कहीं जाने से नहीं रहे, चाहे हार्ड से हार्ड क्वेश्चन भी बना दिया जाए, वर्ड प्रॉब्लम का पूरा भरमार दे दिया जाए एलईटीवी में, लेकिन आप छोड़ने वाले नहीं हो। और वर्ड प्रॉब्लम का तो ब्रह्मास्त्र देने वाला हूं, एनालिसिस कराया था उस दिन ही बताया था आपको कि वर्ड प्रॉब्लम का तो आपको मिलने वाला है ब्रह्मास्त्र, ठीक है, भट से मारोगे फटाक से क्वेश्चन सॉल्व, ठीक है जी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बोला, ठीक है। बहुत सारी बातें हो गई, जबरदस्त तरीके से बातें हो गई, और आइए अब स्टार्ट करते हैं बोला, स्टार्ट करते हैं बोला, ठीक है। नया चैप्टर, नया उमंग और नए जोश के साथ, ठीक है जी। नया उमंग और नया जोश रहना चाहिए, जिंदगी में कभी निराश नहीं होना है अपने को, ठीक है। हर मोड़ पे डर है, जिंदगी के हर मोड़ पे डर है, ठीक है। तो डरना नहीं है अपने को, निराश नहीं होना है, कुछ अलग करना है, कुछ अनोखा करना है और अपना मंजिल अपने को ही तय करना है। तो कभी घबराना नहीं है, हमेशा अद्वैत एजुकेशन आपके साथ है, मैं आपके साथ हूं, आपका mathematics faculty Rudra Pratap sir आपके साथ है ऑलवेज, ठीक है जी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं जी बोला, ठीक है। चलो जी, तो अपन बात करने वाले हैं बेसिक्स पॉइंट्स के बारे में। तो सर वो बेसिक्स क्या क्या है पहले इसके बारे में जरा जान लेते हैं, समझ लेते हैं, और फिर अपन छलांग मारेंगे किसके तरफ, एलईटीवी की तरफ, यानी linear equation in two variables की तरफ। तो अपन चैप्टर कौन सा स्टार्ट करने वाले हैं लल्ला? ओ लल्ला जी जरा बोलो ना जी, बोलो ना जी। सर अपन पढ़ने जा रहे हैं linear equation, linear equations in two variables, two variables, ठीक है। अब ये linear equation in two variables क्या होते हैं, इसको जानने से पहले मैंने क्या बोला कि कुछ बेसिक्स टर्म है, इसके बारे में जरा चर्चा कर लेते हैं, थोड़ा जान लेते हैं, जरा समझ लेते हैं, देन अपन छलांग मारेंगे इसके तरफ, ठीक है। और वैसे भी टेंथ में आपको linear equation in two variables तो आप नाइन्थ में ही पढ़ चुके हो, यहां पे आपको पढ़ना होता है pairs of linear equation in two variable, ठीक है सर। लेकिन धीरे धीरे ना, धीरे धीरे रे मनवा, धीरे धीरे, ठीक है, तो एकदम बेसिक से चल रहा है ना बोला। तो इसमें है बेटा एक आ, आ, वो है टर्म है आपका इक्वेशन। तो व्हाट इज इक्वेशन बोले तो, और प्लीज आप इस चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो कर लीजिए, पॉलिनोमियल के लेक्चर से आपको पता चल गया होगा किस लेवल से यहां पे पढ़ाया जा रहा है, ठीक है। तो इक्वेशन, इक्वेशन सर आपने काफी अच्छे से बताया था पॉलिनोमियल में कि व्हाट इज इक्वेशन। इक्वेशन क्या होता था बेटा, कंपेयरिंग वर्ड यूज किया था मैंने इक्वेशन के लिए। क्या यूज किया था सर आपने, कंपेयरिंग वर्ड। और सर अपन इंग्लिश वादी थोड़ी है, अपन तो हिंदी वाले हैं, हिंद इंग्लिश है अपन, हिंदी प्लस इंग्लिश है ना। तो sir what is comparing, mathematics में कंपेयरिंग क्या होता है सर, व्हाट इज कंपेयरिंग। जैसे कि अभी रिजल्ट आया 2021 का, और मैं अपने क्लास में आता हूं और डायरेक्टली बोलता हूं कि जितने भी मेरे क्लास में स्टूडेंट हैं सभी टॉप हो गए, सभी फर्स्ट डिवीजन से पार्ट हुए सभी। मैंने यहां पे बेटा किसी से किसी की कंपेयर नहीं की, नहीं की। तो जहां पे कंपेयरिंग नहीं होता है, यहां पे जहां पे भी यहां जहां पे आपको नॉन कंपेयरिंग चीज मिलती है मैथमेटिक्स में, <clears throat> सॉरी नॉन कंपेयरिंग चीज मिलती है बोला, तो उसको क्या बोलते हैं बेटा, एक्सप्रेशन। याद करो एक्सप्रेशन। पूरे पॉलिनोमियल आपने सीरीज पढ़ा, कहीं पे आपने इक्वेशन का यूज किया क्या सर? नहीं। किसका यूज किया? एक्सप्रेशन का। वाई सर वहां पे किसी से किसी का कंपेयरिंग नहीं हो रहा था। और अब यही मैं आ रहा हूं, मैं आपके क्लास टीचर हूं और मैं आ रहा हूं आपकी क्लास में और मैं बोल रहा हूं कि राम का रिजल्ट श्याम से बेटर है, राम का रिजल्ट श्याम से बेटर। तो मैंने यहां पे दो चीजों की कंपेयरिंग की, किसकी सर? राम और श्याम। और जहां पे कंपेयरिंग वर्ड आएगा वहां पे दो ऑब्जेक्ट तो आने वाले हैं। अगर दो ऑब्जेक्ट आएंगे नहीं लल्ला तो कंपेयरिंग किसके बीच में करोगे? अरे बोलो रे बाबा, बोलो रे बाबा, किसके बीच में करोगे सर? किसी के बीच में नहीं कर सकते, तो नहीं कर सकते ना। तो कंपेयरिंग जहां पे भी वर्ड आया यानी सर वहां पे ऑब्जेक्ट कितने रहने वाले हैं? दो। अब मैथमेटिक्स में ऑब्जेक्ट का क्या रिलेशन है, ऑब्जेक्ट से क्या रिलेशन है, अब समझो। जैसे मैंने एक यहां पे कुछ टर्म लिखा, मैथमेटिकल टर्म लिख रहा हूं, ठीक है, टू एक्स स्क्वायर प्लस का सेवन एक्स प्लस का ट्वेल्व, ये मैंने कुछ टर्म लिखा और इसको मैंने क्या किया, मैथमेटिकल ऑपरेशन प्लस के साथ इसको आपस में जोड़ दिया, आपस में जोड़ दिया। तो इसको अगर मैं आपस में कंपेयर, किसी चीज से कंपेयर नहीं कर रहा हूं, इक्वेट नहीं कर रहा हूं, तो इसको बेटा क्या बोलूंगा मैं, इसको क्या बोलूंगा बेटा, एक्सप्रेशन। याद करो, अरे याद करो रे बोबा, बब्बा याद करो, ठीक है सर। अब इसी इसी मैथमेटिकल टर्म को फिर से लिख रहा हूं, टू एक्स स्क्वायर प्लस के साथ मैं जोड़ रहा हूं, मैथमेटिकल ऑपरेशन प्लस के साथ, सेवन एक्स प्लस का ट्वेल्व, ठीक है। और इसको मैं कर रहा हूं इक्वल टू जीरो। मैंने क्या किया इसमें बेटा, इक्वेट किया किसके साथ, जीरो के साथ। अरे बोलो रे बाबा, इक्वेट किसके साथ किया बेटा, जीरो के साथ। अब इसी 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 इसको क्या बोलेंगे आप, इस रेड वाले ब्रैकेट को सर, इसको अब अपन बोलेंगे equation. This is not expression, this is called as the equation. Why? Because यहां पे आपको इक्वेट किया आपने इक्वल टू से। तो मैथमेटिक्स में इक्वेशन और एक्सप्रेशन में क्या डिफरेंस है कि जहां पे आपने दो एक्सप्रेशन को, दो एक्सप्रेशन को लिखा, जहां पे आपने क्या किया इक्वेशन, व्हाट इज इक्वेशन, कि आपने एक इधर एक्सप्रेशन लिखा, कोई एक एक्सप्रेशन लिखा, ठीक है सर, फिर आपने इधर कोई एक एक्सप्रेशन लिखा, एक्सप्रेशन लिखा, ठीक है सर, और इस एक्सप्रेशन को आपने क्या किया, किसी भी ए, आ, आ, इस, इस दोनों एक्सप्रेशन को क्या किया, इक्वेट किया, आपस में एक इक्वल इक्वल टू साइन लगा दिया बीच में। तो अब इस दोनों को क्या बोलेंगे बेटा, इसको क्या बोलेंगे, अब बोलेंगे सर इक्वेशन। यानी दो एक्सप्रेशन लिख के अगर बीच में आप इक्वल टू का साइन लगा देते हैं, उनको आपस में कंपेयर कर देते हैं, तो उसको बेटा क्या बोलते हैं बेटा, उसको बोलते हैं सर अपन इक्वेशन। तो मैथमेटिक्स में, मैथमेटिक्स में अगर आपसे कोई पूछता है कि what is, what is equation, तो sir comparing of both, comparing of two expression is called as the equation. Clear है ना? यानी मैथमेटिक्स में अगर जहां पे आपको इक्वल टू का साइन आ गया, इक्वल टू का साइन आ गया, कंपेयर हो गया, उसको क्या बोलेंगे बेटा, इक्वेशन। क्लियर? क्लियर है सर, व्हाट इज इक्वेशन, ठीक है सर। नेक्स्ट जो आपको यहां पे बेसिक्स टर्म जानना है वो है जीरोज। आहा, ये तो काफी पढ़ा आपने सर पॉलिनोमियल में। देन सॉल्यूशन, ये नहीं सुना सर। देन आपने पढ़ा, देन आपको जानना है रूट्स। अब ये क्या सर अलग अलग होते हैं क्या, ये बताओ, ये सर आपस में सेम होते हैं या फिर अलग अलग होते हैं? सर जीरोज आपने पढ़ाया कहां पे सर, जब आपने पॉलिनोमियल सीरीज किया तो वहां पे आपने सर जीरोज के बारे में बात की, ठीक है सर। जब आप पूरा Linear Equation पढ़ोगे यानी एल ई टी वी जब पढ़ोगे तो यहां पे आप यूज करने वाले हो सॉल्यूशंस की, और जब आप रूट्स, रूट्स बोलूंगा मैं, तब आप जब क्वाड्रेटिक इक्वेशन पढ़ने वाले हो देन आप यूज करने वाले हो रूट्स के। तो ये क्या तीनों आपस में अलग-अलग चीज होती है सर, एक ही होती है, नाम अलग-अलग है, तीनों का मतलब बेटा सेम है। तो ये सर होता क्या है एक्चुअली में, जीरोज क्या होता था कि जीरोज एक ऐसी वैल्यू होती थी किसी भी एक्सप्रेशन की, जब मैं उस एक्सप्रेशन में उस जीरोज की वैल्यू पुट करूं तो वो एक्सप्रेशन किसके इक्वल हो जाए बेटा, जीरो के इक्वल हो जाए, तो वो क्या बोलते थे उसको, जीरोज। क्लियर? अब ये सॉल्यूशन क्या होता है, सॉल्यूशन क्या होता है आप समझना एलईटीबी में कि किसी भी, एक ऐसा इक्वेशन, अगर आप बोल रहे हो कि अगर कोई भी एक रियल नंबर उसका सॉल्यूशन है, कोई आपको एक इक्वेशन गिवन है और आप बोल रहे हो कि वो रियल नंबर उसका सॉल्यूशन है, तो वो कब होगा? जब मैं उस सॉल्यूशन जो भी आपको रियल नंबर गिवन है उसकी वैल्यू जब मैं उस इक्वेशन में जो भी वेरिएबल चल रहा है उसमें मैं पुट करूँ तो वो किसके इक्वल हो जाए बेटा? जीरो के इक्वल हो जाए। देन अपन बोलेंगे कि हाँ वो उसका सॉल्यूशन है। तो सॉल्यूशन बेसिकली क्या होता है जरा समझ लो। यहाँ पे एक छोटा सा, अभी तो बहुत बात करने वाले हैं सॉल्यूशन के बारे में, लेकिन यहाँ पे बेसिक्स में समझ लो कि व्हाट इज सॉल्यूशन। कि अगर आप बोल रहे हो कि आपको एक पीएक्स पीएक्स आपको इक्वेशन गिवन है, px is equal to, sorry सीधा सीधा इक्वेशन लिखता हूं, ax plus b is equal to zero, जहां पे a does not equal to zero है, और आप बोल रहे हो कि x is equal to alpha is solution, solution of this equation, तो कब होगा भाई? जब आप x की जगह अल्फा पुट करेंगे देन ये इक्वेशन किसके इक्वल हो जाना चाहिए बेटा? जीरो के इक्वल हो जाएगा। तो अपन बोलेंगे कि हाँ अल्फा इसका सॉल्यूशन होगा, अदरवाइज अपन बोल रहे हैं कि अल्फा इसका सॉल्यूशन नहीं होगा। अब सॉल्यूशन के भी बहुत सारे प्रकार होते हैं, जैसे unique solution, infinite number of solution या फिर no solution. Types of solution अगर मैं बात करूं यहाँ पे टाइप्स ऑफ सॉल्यूशन के बारे में, ठीक है, आई होप ये आपको काफी अच्छे से समझ में आया गया कि सॉल्यूशंस क्या होता है। वैसे रूट्स क्या होता है, रूट्स एक ऐसी वैल्यू होती है किसी भी क्वाड्रेटिक क्वाड्रेटिक इक्वेशन का, जब मैं उस रूट्स की वैल्यू उस क्वाड्रेटिक इक्वेशन में पुट करूं तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन किसके इक्वल हो जाए बेटा? जीरो के इक्वल हो जाए। तो अपन क्या बोलेंगे कि हाँ वो उसका रूट्स होगा। जैसे जीरो रूट्स और सॉल्यूशन एक ही चीज है, बस आप जीरोज कहां पढ़ते हैं? पॉलिनोमियल में, बिकॉज वहां पे एक्सप्रेशन चलता है। देन आप सॉल्यूशंस पढ़ते हैं आप यहाँ पे। अब यहाँ पे सॉल्यूशंस क्यों बोला गया? बिकॉज यहाँ पे आपको सॉल्यूशंस दो मिलने वाले हैं, बिकॉज यहाँ पे वेरिएबल जो linear equation in two variable चल रहा है, दो वेरिएबल चलेंगे तो दो सॉल्यूशंस मिलेंगे, एक एक्स का एक वाई का, जो भी वेरिएबल चल रहा है उसका। इसलिए यहाँ पे सॉल्यूशंस का यूज किया गया। एंड रूट्स क्या होते हैं सर? रूट्स मतलब आपसे जड़, जड़ है ना, तो जड़ क्या होता है? जब आप क्वाड्रेटिक इक्वेशन पढ़ेंगे तो वहां पे अपन रूट्स के बारे में बात करेंगे, तो रूट्स क्या होता है वो आपको फील होगा वहां पे बहुत जबरदस्त तरीके से, ठीक है। तो आई होप कि ये आपको क्लियर हुआ। अब बात करते हैं सॉल्यूशंस के टाइप, टाइप्स है ना, कि सॉल्यूशन कितने प्रकार के होंगे, ठीक है। आपके जो सॉल्यूशन होने वाले हैं ये किस किस रूप में दिखेंगे, ठीक है। This one, this one and this one. Sir तीन तीर बनाए यानी तीन तरीके में दिखने वाले हैं। कौन कौन से सॉल्यूशन? एक तो होता है भैया यूनिक, यूनिक, यूनिक सॉल्यूशन। अब यूनिक सॉल्यूशन क्या होता है? यूनिक मतलब क्या? Sorry I am really sorry, अभी तो गिरने वाला था, मेरा पैर भी टूटने वाला था। Unique is what sir? Unique it means अनोखा, अनोखा, कोई चीज अनोखा हो, है ना, सुंदर, बेहद बोलते हो ना, अरे मेरी गर्लफ्रेंड जो है ना मस्त, मतलब एकदम इससे सुंदर तो कोई है नहीं। अरे मूर्ख सुन लो, अब गर्लफ्रेंड की बात सोचने मत लग जाना। अनोखा, यहां से मैं अनोखा शब्द को रिप्रेजेंट कर रहा हूं गर्लफ्रेंड से, बिकॉज आपको रिमेंबर रहे बेटा, ठीक है। तो अपना समझाने का कुछ तरीका है, ठीक है। अब गर्लफ्रेंड के ख्वाबों में मत खो जाना, उनके ख्वाबों में मत डूब जाना। नजरें अब स्क्रीन पे, हेलो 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 ओ बच्चों, नजरे स्क्रीन पे। तो अनोखा, unique, what is unique sir? Unique ऐसा एक वर्ड है जिससे आप ये कहना चाहते हो कि अनोखा, मतलब उसके अलावा अब कुछ नहीं, उसके अलावा अब दुनिया में कुछ है ही नहीं, अनोखा है वो, वो चीज अनोखी है, उसके जैसा अब दुनिया में कुछ है नहीं, उसके अलावा कुछ होता ही नहीं है, इसको बोलते हैं बेटा अनोखा। दूसरा टाइप इसका होता है इन्फानाइट्स, ठीक है, इनफानाइट यानी बहुत ज्यादा, है ना, बहुत ज्यादा, इन्फानाइट इट मींस बहुत ज्यादा, मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन इज दिस, ठीक है, बहुत ज्यादा, इन्फानाइट इज बहुत ज्यादा, मतलब बहुत ज्यादा। एक तो एक ऐसा सॉल्यूशन मिलेगा आपको जो यूनिक होगा, मतलब उसके अलावा कुछ होगा नहीं। एक ऐसा सॉल्यूशन मिलेगा जिसके बहुत सारे सॉल्यूशन, मतलब एक ऐसा, आ, आ, आपको इक्वेशन मिलेगा जिसके आपके कितने सॉल्यूशन होंगे, इन्फानाइट नंबर्स ऑफ सॉल्यूशन होंगे। और एक ऐसा मिलेगा जिसका एक भी सॉल्यूशन होगा नहीं होगा, यानी नो सॉल्यूशन, ठीक है, नो सॉल्यूशन, ठीक है। तो ये कुछ आपके सॉल्यूशन के प्रकार हो गए, टाइप्स हो गए कि किस टाइप के सॉल्यूशंस आपको देखने को मिलने वाले हैं इस पूरे आपके linear equation in two variable के सीरीज में। तो अपन ने क्या क्या देखा सर, सॉल्यूशंस क्या होता है सर, इक्वेशन क्या होता है, ठीक है, एंड सर सॉल्यूशन कितने टाइप्स के आपको देखने को मिलेंगे। तो एक सॉल्यूशन आपको आएगा यूनिक सॉल्यूशन जो अनोखा होगा, उसके अलावा कोई सॉल्यूशन हो ही नहीं सकता किसी भी इक्वेशन का। देन आपको किसी भी इक्वेशन को कैसा सॉल्यूशन मिलेगा, देन आपको मिल सकता है sir infinite numbers of solution, एक ऐसे भी इक्वेशन देखने को मिलेंगे जिसके बहुत सारे सॉल्यूशंस होंगे। एंड सर एक ऐसा भी इक्वेशन देखने को मिलेगा जिसका एक भी सॉल्यूशन नहीं होगा, ठीक है सर, क्लियर है सर। तो ये अपन ने सॉल्यूशन के कुछ टाइप देख लिए अपन, आप इसको आप क्या कर सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है सर, क्लियर है सर। अब बात करते हैं चैप्टर की तरफ, अब अग्रसर होते हैं जरा, ठीक है। तो आइए जरा देखिए कि अब चैप्टर की तरफ थोड़ा अग्रसर हुआ जाए। अब अपने को पढ़ना क्या है बेटा, यहां पे लीनियर, आप पढ़ाने वाले हो sir linear equations, equations in two variables, ठीक है, linear equations in two variables. अब इसको जानने से पहले जरा आइए जानते हैं कि लीनियर इक्वेशन क्या होता है। अब linear equation in two variables तो आपको नाइन्थ में मैंने काफी अच्छे से पढ़ाया है, लेकिन आप यहां पे आइए, आप समझ ही रहे हैं तो एकदम बेसिक से चल रहा है ना, एकदम बेसिक से। तो यहां पे पहले बात करते हैं लीनियर इक्वेशन के बारे में। Linear equation, what is linear equation sir? अभी अभी देखा आपने इक्वेशन क्या होता है, कंपेयरिंग। लीनियर मतलब क्या, सिंगल, एक ऐसा इक्वेशन, एक, एक ही वेरिएबल की बात कर रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे अपन, ठीक है, एक, एक जिसमें one linear equation in one variable की बात कर रहे हैं। तो एक ऐसा एक्सप्रेशन, एक सॉरी एक ऐसा इक्वेशन जो जिसमें एक वेरिएबल प्रेजेंट हो और उस वेरिएबल का जो डिग्री हो, जो हाईएस्ट डिग्री हो, वो कैसा हो बेटा, वन हो, तो उस टाइप के इक्वेशन को क्या बोलते हैं बेटा, लीनियर इक्वेशन। मतलब मैंने क्या बोला कि एक ऐसा इक्वेशन जिसका हाईएस्ट, जिसमें एक वेरिएबल प्रेजेंट हो और वो इक्वेशन हो और वहां पे क्या हो, a does not equal to zero यहां पे, एंड और इसका एचडी जो हो, हाईएस्ट डिग्री हो इस इक्वेशन का, वो कितना हो बेटा, वन हो, तो उस टाइप के उस टाइप के, उस टाइप के इक्वेशन को क्या बोलते हैं बेटा? Linear equation. उस टाइप के इक्वेशन को क्या बोलते हैं बेटा? Linear equation. तो लीनियर इक्वेशन क्या होता है? लीनियर इक्वेशन क्या होता है? A x plus b is equal to zero, ऐसा फॉर्म हो, ठीक है, जहां पे a does not equal to zero हो और इस इक्वेशन का जो एच डी हो कितना बेटा, एच डी जो हो बेटा हाईएस्ट डिग्री जो हो वो कितना हो, वन के बराबर हो, तो उस टाइप के इक्वेशन को क्या बोलते हैं बेटा? Linear equation. तो what is linear equation, I hope आपको क्लियर हो गया, ठीक है। और यहाँ पे वन वेरिएबल की बात कर रहे हैं, अभी टू वेरिएबल में नहीं घुस रहे हैं। तो लीनियर इक्वेशन क्या होता है कि एक ऐसा इक्वेशन जहां पे जिस इक्वेशन का हाईएस्ट डिग्री क्या हो बेटा वन हो, उस टाइप के इक्वेशन को क्या बोलते हैं बेटा? Linear equation. Linear expression क्या होता था? लीनियर पॉलिनोमियल, एक ऐसा पॉलिनोमियल जिसका एचडी वन हो और वो सर इक्वेट ना हो, लेकिन यहां पे इक्वेशन की बात हो रही है तो एक ऐसा इक्वेशन, एक ऐसा इक्वेशन जिसका एचडी वन हो और वहां पे क्या बोलते थे, एक ऐसा एक्सप्रेशन जिसका एचडी वन हो, ठीक है। तो यही अंतर है आपके पॉलिनोमियल सीरीज और linear equation in two variable में, और इसीलिए मैंने पॉलिनोमियल के जस्ट बाद आपको linear equation in two variable बस समझाया ताकि आपको ज्यादा तकलीफ ना हो, ज्यादा कुछ यूनिक ना लगे, अनोखा ना लगे, ठीक है। तो चलो सर, आपने बोला सर कि एक ऐसा इक्वेशन जो ax plus b is equal to zero हो और जहां पे a does not equal to zero, why sir a equal to zero अगर हो जाएगा, अगर a equal to zero हो जाएगा भाई तो सर क्या हो जाएगा, ऐसा क्या बवाल होने वाला है कि अगर a equal to zero रख दूंगा बवाल हो जाएगा भाई, बवाल हो जाएगा। A x, a into अब क्या हो जाएगा भैया, जीरो इंटू का x प्लस का b is equal to zero, then ये देखिए ये टर्म पूरा क्या हो गया बेटा जीरो के बराबर, तो zero plus b is equal to zero, then b is equal to zero. तो सर ये कहां से लीनियर इक्वेशन बना, b यहां पे क्या है, a और b क्या है भैया, a comma b is belongs to real number. अब इसको मैथमेटिक्स में बेटा बोलते हैं बिलोंग्स टू, बिलोंग्स टू, ठीक है, और r denoted for real number, clear ना, रियल नंबर। तो भैया यहां पे a और b क्या है, रियल नंबर, यानी एक constant is constant is equal to zero कर रहे हैं, यानी कोई सर यहां पे लीनियर इक्वेशन तो बना ही नहीं, तो सर आप कैसे बोलोगे कि x plus b is equal to zero is a linear equation, कब बोलोगे, जब आप a does not equal to zero रख रहे हैं, ठीक है जी। तो इसलिए मैंने बोला यहां पे a does not equal to zero. अब यहां से क्या आपको फील करना, कराना चाह रहा हूं मैं, जरा देखिए कि क्या ये आपको एक लीनियर इक्वेशन होगा क्या, two x plus three is equal to zero, बिल्कुल होगा सर। क्यों होगा सर, यहां पे देखिए a और b क्या होना चाहिए भैया, रियल नंबर, तो two is a real number and three is also a real number, clear है सर। वेरिएबल क्या है सर, x है, और x का जो पावर है, जो पावर है वो कितना है, एचडी कितना है भैया, इसका इस इक्वेशन का वन है। तो सर सारा सारा यहाँ पे कंडीशन सेटिस्फाई हो रहा है। एक लीनियर इक्वेशन कब होता है, जहां एक लीनियर इक्वेशन कब होता है, एक ऐसा इक्वेशन जिसका एचडी कितना हो, वन हो और उसका फॉर्म कैसा हो, ax plus b is equal to zero, जहां पे a और b belongs to real number, यानी a और b क्या होना चाहिए, रियल नंबर, एंड x का जो पावर होना चाहिए, जो भी वेरिएबल चलो उसका पावर क्या होना चाहिए, वन के बराबर होना चाहिए। तो सर सारे कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है। अब, अब मैं बोल रहा हूं कि इसका सॉल्यूशन निकालो, मैंने काफी अच्छे से सिखाया लीनियर, लीनियर पॉलिनोमियल का सॉल्यूशन निकालना, तो अब तो इक्वेशन ही है, तो इसका सॉल्यूशन अगर निकालो, अगर सॉल्यूशन की बात हो रही है, फाइंड द सॉल्यूशन, यानी सॉल्यूशन मतलब क्या कि जो भी वेरिएबल चल रहा है उसकी वैल्यूज निकालो, उसकी वैल्यू निकालो, और उस जो भी वैल्यू आपने निकाला अगर उस वैल्यू पर वो इक्वेशन क्या हो रहा है, जीरो के इक्वल हो रहा है, तो उसका वो सॉल्यूशन हो जाएगा। तो अगर मैं इसका बोल रहा हूं कि इसका सॉल्यूशन निकालो तो कैसा निकालोगे बाबा, कैसा निकालोगे? Two x plus three is equal to zero, then sir two x is equal to minus three, यानी सॉल्यूशन निकालने के बोल रहे हैं, यानी आप एक्स की वैल्यू निकालने के लिए बोल रहे हैं, then x is equal to what, minus का थ्री बाई टू के बराबर। तो ये इसका क्या हो जाएगा, सॉल्यूशन हो जाएगा। ये इसका क्या हो जाएगा भाई, सॉल्यूशन हो जाएगा। अब कब होगा सॉल्यूशन, उसको सेटिस्फाई करना है तो क्या करना पड़ेगा, मैं क्या करूंगा, इस इक्वेशन जो आपको गिवन था उसमें आपने जो भी x की वैल्यू निकाली उसको पुट कीजिए, एंड then वो इक्वेशन अगर जीरो के इक्वल हो जाता है तो अपन क्या बोलेंगे भैया, हाँ ये इसका सॉल्यूशन है। तो जरा देखिए टू इंटू का माइनस का थ्री बाई टू प्लस का three is equal to zero, क्योंकि x की वैल्यू क्या आई है, यही तो आई है भाई, ठीक है सर। टू से टू गया, माइनस का थ्री प्लस का three is equal to zero, minus का थ्री प्लस का थ्री गया, then zero is equal to zero. The L H S, L H S यहां पे क्या हो रहा है, L H S is equal to R H S के बराबर। बोलो हाँ या ना, यानी सेटिस्फाई कर रहा है, हाँ सर कर रहा है, तो ये इसका सॉल्यूशन होगा। अब यहां से मैं क्या समझाना चाह रहा हूं कि अगर यहां से कोई पूछता है आपसे कि बताइए किसी भी लीनियर इक्वेशन का सॉल्यूशन जो होता है वो किस टाइप का होता है, यूनिक होता है, इन्फानाइट्स होते हैं, या फिर सर एक भी सॉल्यूशन नहीं होता। तो जरा देखिए यहां पे कितने सॉल्यूशन आ रहे हैं, कितने सॉल्यूशन आ रहे हैं भाई सर, इसके सॉल्यूशन सर एक ही आ रहा है, कितना आ रहा है, माइनस का थ्री बाई टू। अब x की ऐसी कोई x की कोई इसके अलावा ऐसी भी कोई वैल्यू होगी क्या जिसमें ये इक्वेशन जीरो के इक्वल हो जाए? सोचो जरा, अरे सोचो जरा कि x की कोई ऐसी भी वैल्यू होगी क्या माइनस थ्री बाई टू छोड़ के कि जिसपे ये, ये, ये जो आपको इक्वेशन गिवन था ये किसके इक्वल हो जाए सर, जीरो के इक्वल हो जाए। सर ऐसी हो ही नहीं सकती, सर ऐसी हो नहीं सकती, ऐसा हो नहीं सकता इस जमाने में कि लीनियर इक्वेशन क्या एक से ज्यादा सॉल्यूशन आपको मिले, यानी यूनिक सॉल्यूशन से अलग सॉल्यूशन मिले। तो यहां पे एक अनोखा वैल्यू आपको होगा x is equal to minus three by two, जिसपे ये इक्वेशन क्या होगा बेटा, जीरो के इक्वल होगा, अदर किसी भी वैल्यूज पे ये जीरो के इक्वल नहीं होगा। तो एक लीनियर इक्वेशन का इस नोट पॉइंट को आप लिख लीजिएगा, और इससे क्या समझ में आया कि सर यूनिक सॉल्यूशन यानी मिलेगा। तो एक लीनियर इक्वेशन का, एक लीनियर इक्वेशन का अगर सॉल्यूशन पूछा जाए तो solution of, solution of, of linear, linear equation is always be unique. कैसा भैया, यूनिक। और linear equation in one variable की मैं बात कर रहा हूं, linear equation in one variable की मैं बात कर रहा हूं, टू वेरिएबल की अभी बात नहीं चल रही है, यहां पे वन वेरिएबल की बात चल रही है, linear equation in one variable की बात कर रहा हूं, ठीक है। कौन सी वेरिएबल की बेटा, वन वेरिएबल।
वन वेरिएबल के लिए बोल रहा हूँ, ठीक है। ये मत समझ लेना कि सर टू वेरिएबल के लिए बता रहे हैं, वन वेरिएबल के लिए बात कर रहा हूँ, ठीक है ना, क्लियर है सर। तो आपने यहाँ पे क्या देखा कि सॉल्यूशंस के टाइप्स देख लिए, Linear Equations क्या होता है इसके बारे में देखा, इसके कैसे सॉल्यूशंस होते हैं ये बात देखा अपन ने, और सॉल्यूशन कैसे निकालते हैं, बस सॉल्यूशन निकालना, इट मींस व्हाट, जो भी वेरिएबल चलो उसकी वैल्यूज निकालना। और बताओ ना यहाँ पे कोई भी एक्स की ऐसी अनदर वैल्यू होगी जिसपे ये इक्वेशन जीरो के इक्वल हो जाए, ऐसा हो ही नहीं सकता, ऐसा हो ही नहीं सकता, समझ रहे हो आप, ऐसा हो ही नहीं सकता, ठीक है सर। तो एक Linear Equation in one variable का हमेशा कैसा सॉल्यूशन होता है बेटा, यूनिक सॉल्यूशन होता है। कैसा होता है बेटा, यूनिक सॉल्यूशन। तो इस बात को आपको बहुत ध्यान में रखना है। कोई भी आपके ऑब्जेक्टिव टाइप में, यानी एम, एमसीक्यू में, जिसे आप बोलते हो एम, अरे यार क्या हो रहा है, एमसीक्यू वाले इसमें ये पोर्शन में ये पूछा जा सकता है कि एक Linear Equation in one variable के कितने सॉल्यूशंस होते हैं, हाउ मेनी सॉल्यूशंस। तो सर ये यूनिक सॉल्यूशन होता है, बाकी सर इसका कोई सॉल्यूशन निकाल ही नहीं सकता। बताओ ना यहाँ से एक्स की वैल्यू कुछ और आ सकती है क्या, नहीं आ सकती। तो एक्स की वैल्यू अगर नहीं आ सकती देन सर ये क्या हो जाएगा, इसका यूनिक सॉल्यूशन एक ही ऐसी एक्स की वैल्यू होगी जो इसको सेटिस्फाई करेगी, ठीक है। अब मैथ्स में एक शब्द आता है सेटिस्फाई, इंग्लिश का एक शब्द आता है बेटा सटिस, सेटिस्फाइड। अब ये सेटिस्फाइड का मतलब क्या होता है मैथमेटिक्स में, ये समझ लेना। सेटिस्फाइड मतलब ये बोला जाता है मैथमेटिक्स में कि LHS is equal to RHS, यानी सर जो, जो मेरा लेफ्ट हैंड साइड में बने वही मेरा राइट हैंड साइड में बने। एलएचएस का फुल फॉर्म क्या होता है, left hand side, and RHS का फुल फॉर्म क्या होता है भैया, राइट हैंड साइड। मेरे टाइम में मेरे को ही नहीं पता था कि व्हाट इज एलएचएस, जब प्रूफ करते थे सर तो बोल देते थे वो LHS is equal to RHS। अब हमको पता ही नहीं था कि LHS is what and RHS is what, तो हम भी कॉपी में छाप लेते थे कि LHS is equal to RHS। तो LHS is what sir, जैसे मैं यहाँ पे खड़ा हूँ तो what is my LHS, this one is my LHS, left hand is my LHS, right hand is my RHS, okay ना, right hand is my RHS and left hand is my, uh, uh, left hand is my LHS, और बीच में क्या लग गया, इक्वल टू का साइन, ठीक है। तो LHS is equal to RHS, ये मतलब होता है, यानी सेटिस्फाई का मतलब अगर मैं बोल रहा हूं कि x की ये वैल्यू इस इक्वेशन में सेटिस्फाई हो रही है, यानी उसका एलएचएस इस वैल्यू पे LHS is equal to RHS हो रहा है, क्लियर ना। तो एकदम बेसिक से प्लीज इसको नोट डाउन कीजिए, थोड़ा सा मैं पानी पी लेता हूं, गला सूख रहा है, ठीक है। तो प्लीज इसे नोट डाउन कीजिए मस्त तरीके से, थोड़ा सा नीचे कर देता हूं ताकि स्क्रीनशॉट लेना हो किसी को तो ले ले, ठीक है। लो, तो Linear Equation के सॉल्यूशंस वगैरह के बारे में अपन देखा। अब अपन अग्रसर होंगे Linear Equation in two variable पे। आई होप मजा आ रहा होगा, क्लियर ना, मजा आ रहा होगा, ठीक है। चलिए अब अपन अग्रसर होते हैं बेसिक्स, एकदम नीचे से एकदम चलेंगे, एकदम टॉप पे देखना, कोई भी क्वेश्चन आपसे रुकेगा नहीं। अब बात कर रहे हैं किसके बारे में सर, अब बात करते हैं अपन linear, linear equations linear equations in two variables, variables. अब ये linear equation in two variable, one variable के लिए अपन ने देखा, वन वेरिएबल्स वाले क्या होते हैं, कैसे होता है, क्या डेफिनेशन है उसका, क्या फॉर्म होता है, क्या कैसे बोलेंगे कि वो linear equation in one variable है, देन उसके सॉल्यूशंस कैसे होते हैं, सॉल्यूशंस क्या होता है, इक्वेशन क्या होता है, ये सारी चीजों में के बारे में अपन ने डील किया। नेक्स्ट आता है आपका linear equation in two variable, कि linear equation in two variable का क्या मतलब है, और यही चैप्टर, यहीं से आपका Class 10th का चैप्टर स्टार्ट हो जाता है कि linear equation in two variable से, ठीक है। थोड़ा सा नाइन्थ का पोर्शन इसमें रखा गया है ताकि बच्चों को कुछ नया ना लगे, ठीक है। तो यहां से आपका Class 10th का चैप्टर स्टार्ट हुआ, बेसिक्स पॉइंट्स आपके यहां पे खत्म हो रहे हैं, ठीक है। देन सर आप समझिए, मैं हमेशा जब भी मैथ्स का चैप्टर पढ़ाता हूं या फिर डील करता हूं मैथ्स का कोई भी चैप्टर हो, कैसा भी चैप्टर हो, मैं हमेशा बोलता हूं कि उसके डेफिनेशन, उसके नाम में ही उसका डेफिनेशन छुपा हुआ है। प्लीज बच्चों से डेफिनेशन को रटाया ना जाए, उसे याद ना कराया जाए। अब सर ये आपने कैसे बोलते हो और आप कैसे कराते हो, जैसे मैंने पॉलिनोमियल पढ़ाया था तो वहां पर क्या पढ़ाया था, poly is what, polynomial is what, poly plus nomial, poly is what, poly is what sir, many, poly मतलब मेनी और नोमियल मतलब टर्म, बहुत सारे टर्म जिस एक्सप्रेशन में लिखे हो उस टाइप के एक्सप्रेशन को क्या बोलते हैं, polynomial. Polynomial it means not a infinite numbers of term, it is finite numbers of term, ठीक है। तो वैसे ही अगर मैं बात करूं कि what is sir linear equation in two variable, इसके नाम में सर इसका कैसा डेफिनेशन छुपा हो, जरा आइए समझ लीजिए और जानिए मजेदार तरीके से। क्या है नाम आपका भैया, लीनियर, लीनियर, देन सर आपका नाम है इक्वेशन, इक्वेशन, देन सर आपके नाम में है इन, देन सर आपके नाम में है टू, देन सर आपके नाम है वेरिएबल्स, ठीक है। तो इसको अगर आप ऐसे पढ़ोगे तो linear equation in two variable, ठीक है। लीनियर मतलब व्हाट सर, सिंगल, बोले तो सिंगल, या फिर बोले तो हिंदी में अकेला, अकेला, क्लियर ना? हाँ sir. Equation is what sir, equation means comparing, comparing, clear ना, कंपेयरिंग, और हिंदी में इसको बोले तो समीकरण, समीकरण, क्लियर, ठीक है सर। इन मतलब सर में, क्लियर, टू मतलब सर दो, क्लियर, और वेरिएबल्स मतलब sir variable it mean sir, sir जो अपना समय के साथ जो वैल्यू अपना चेंज कर, कांस्टेंट और वेरिएबल कौन बोल सकता है जो मेरे से लेक्चर अटेंड किया पॉलिनोमियल का, तो इट डिनोटेड बाय मान लो मैं x y z t ETC कुछ भी हो, ठीक है, ये सारे क्या हो गए, वेरिएबल्स हो गए, ठीक है। तो अब इसके नाम में कैसे इसका डेफिनेशन छुपा है जरा समझना। एक ऐसा इक्वेशन, एक ऐसा समीकरण, एक ऐसा समीकरण, यहां पे आ गया मैं एक लगाया, एक ऐसा समीकरण जिसमें, एक ऐसा समीकरण जिसमें, एक ऐसा समीकरण जिसमें दो वेरिएबल्स, जिसमें दो वेरिएबल्स, जिसमें दो वेरिएबल्स, एक ऐसा समीकरण जिसमें दो वेरिएबल्स, अब इस वेरिएबल में कोई सा भी वेरिएबल हो सकता है, X Y Z T P कुछ भी हो सकता है। तो मैं क्या बोल रहा हूं, डेफिनेशन सुनो, एक ऐसा समीकरण, एक ऐसा समीकरण जिसमें, जिसमें मैं आ गया यहां पे, एक ऐसा समीकरण जिसमें दो वेरिएबल, जिसमें दो वेरिएबल हो, जिसमें दो वेरिएबल हो और उन दोनों वेरिएबल का जो पावर हो वो कैसा है बेटा, सिंगल हो, अकेला हो, उस टाइप के, उस टाइप के इक्वेशन को क्या बोलते हैं बेटा, linear equation in two variable. तो मैंने बोला ना कि जो भी मैं मैथ्स का चैप्टर पढ़ाऊंगा उसके नाम में उसका डेफिनेशन है, कहीं रटने जाने की जरूरत नहीं है। मैंने क्या बोला कि what is linear equation in two variable, एक ऐसा इक्वेशन जिसमें दो वेरिएबल प्रेजेंट हो और उन दोनों वेरिएबल का जो पावर हो वो कैसा बेटा, वो लीनियर हो, सिंगल हो, उस टाइप के इक्वेशन को क्या बोलते हैं बेटा, linear equation in two variables. Clear है क्या? अरे क्लियर है क्या? बोलो हाँ या ना। अरे बोलो हाँ या ना। हाँ सर क्लियर। एक बार और सुनो, एक ऐसा इक्वेशन, एक ऐसा समीकरण, एक ऐसा इक्वेशन जिसमें दो वेरिएबल, जिसमें दो वेरिएबल प्रेजेंट हो और उन दोनों वेरिएबल का जो पावर हो कैसा बेटा हो, लीनियर हो, तो उस टाइप के इक्वेशन को क्या बोलते हैं बेटा, linear equation in two variable, two variable. अब वो मान लो इक्वेशन लिखना हो तो वो क्या हो जाएगा भैया, A x plus B Y plus C is equal to zero and यहां पे A comma B comma C belongs to R यानी real number and A does not equal to zero and B does not equal to zero. जरा ये इस इक्वेशन को देखिए, मैंने क्या बोला कि एक ऐसा इक्वेशन, इक्वेशन है सर कंपेयर हो रहा है, एक ऐसा इक्वेशन जिसमें दो वेरिएबल प्रेजेंट हो, देखिए यहां पे एक्स एंड वाई दो वेरिएबल प्रेजेंट हो, प्रेजेंट है, एक ऐसा इक्वेशन जिसमें दो वेरिएबल प्रेजेंट हो और उन दोनों वेरिएबल का जो पावर हो वो कैसा हो, लीनियर हो, तो x की पावर भी वन है, y की पावर भी वन है, तो उस टाइप के इक्वेशन को क्या बोलते हैं बेटा, linear equation in two variable. और यहाँ पे a, b और c किससे बिलोंग कर रहे हैं, रियल नंबर कुछ भी हो सकते हैं। And sir a does not equal to zero and b does not equal to zero, because a is equal to zero then ये वाला टर्म जीरो, ये वाला term zero, and constant is equal to zero, तो सर यहाँ पे linear equation in two variable बना ही नहीं। तो यहाँ पे बहुत सिंपल डेफिनेशन है, बहुत ही आसान तरीके से अपन ने डेफिनेशन देखा कि एक ऐसा इक्वेशन जिसमें दो वेरिएबल प्रेजेंट हो और दोनों वेरिएबल का जो पावर हो वो क्या हो बेटा, सिंगल हो, तो उस टाइप के इक्वेशन को क्या बोलते हैं बेटा, linear equation in two variable. तो यही तो एक, यही तो एक है अपना डिलीवरी का स्टाइल, यही तो एक है अपना कंटेंट और क-, आपको कंसेप्ट सिखाने का स्टाइल, ठीक है। तो आइए अब ग्रंथों के हिसाब से देख लेते हैं। अभी तो आपने सब देख लिया देसी में, एकदम एकदम देसी लैंग्वेज में एकदम मस्त तरीके से डील किया ना, अरे मस्त तरीके से डील किया ना। अब जरा आइए ग्रंथ क्या बोलते हैं उनके हिसाब से देख लेते हैं। तो ग्रंथ बोलते हैं कि an, an equation, an equation of a form of, of a form, form ax plus by plus c is equals to 0, where, where where A B C, where A comma B comma C are real number, are real number, real number and A does not equals to 0 comma B does not equals to 0 is called as, is called as linear, linear equation, is called as a linear equation in two variables. Linear equation in two variable. मैंने क्या ग्रंथ के हिसाब से कुछ अलग बता दिया क्या आपको? अरे बोलो, किताबी लैंग्वेज से कुछ अलग बता दिया क्या? नहीं सर, आपने भी वही बताया है। क्या बोल रहे हैं कि एक ऐसा इक्वेशन, एक ऐसा इक्वेशन जिसमें दो वेरिएबल प्रेजेंट हो और दोनों वेरिएबल का जो पावर हो वो क्या हो बेटा, लीनियर हो, सिंगल हो, तो उस टाइप की इक्वेशन को क्या बोलते हैं बेटा, linear equation in two variable. तो ग्रंथ क्या बोल रहे हैं कि an equation of a form, एक ऐसा इक्वेशन जिसका फॉर्म कैसा हो बेटा, a x plus b y plus c is equal to zero. एक ऐसा इक्वेशन जिसका फॉर्म कैसा हो, a x plus b y plus c is equal to zero, where जहां पे ए बी और सी, ए बी और सी ये कैसे हो बेटा, A B C are a real number, real number. अब ये रियल नंबर क्या होता है जरा याद करो यार, पॉलिनोमियल का लेक्चर, चलो ठीक है नहीं याद है तो नहीं याद है, कुछ बच्चे नए भी अटेंड कर रहे होंगे, पुराने वाले को तो मतलब भूलने वाला कोई बात ही नहीं है। रियल नंबर, रियल नंबर मतलब पापा, क्या बोला भाई, पापा। <laughs> व्हाट इज पापा? अरे फादर तुम्हारे, उसके बात कर रहा हूं, उनकी ही बात कर रहा हूं, फादर की, ठीक है। तो व्हाट इज सर, पापा से क्या डिनोट कर रहे हैं, पापा क्यों बोला, बिकॉज सर यहां पे रियल नंबर में आपके rational number, rational, rational number और प्लस में आपका क्या आ जाता है, इरेशनल नंबर, दोनों यहां पे आपके आ जाते हैं इरेशनल नंबर, इसलिए मैंने इस रियल नंबर को क्या बोला, पापा, ठीक है। तो यहां पे जो कोफिशिएंट ऑफ एक्स है और कोफिशिएंट ऑफ वाई और कांस्टेंट टर्म है, ये क्या होना चाहिए बेटा, real number, and a does not equal to zero and b does not equal to zero. अब a does not equal to zero and b does not equal to zero कहने का क्या मतलब है, बिकॉज सर अगर आप इस, ये जो आपको इक्वेशन गिवन है a x plus b y plus c is equal to zero, अगर आप नहीं मान रहे हो और a equal to zero and b is equal to zero रख रहे हैं, देन ये वाला टर्म जीरो, ये वाला टर्म जीरो, जीरो, देन सर बचा क्या, constant term is equal to zero. तो सर ये linear equation in two variable, variable तो दो दिख ही नहीं रहे, तो सर यहाँ पे linear equation in two variable का फॉर्म बनेगा नहीं, इसलिए मैंने क्या किया यहाँ पे a does not equal to zero and b does not equal to zero is called as the linear equations in two variables, ठीक है। तो इस टाइप के इक्वेशन को क्या बोलते हैं बेटा, linear equation in two variable. तब जबरदस्त तरीके से यहाँ पे अपन ने डेफिनेशन को देखा, कैसा फॉर्म होता है, a x plus b y plus c is equal to zero. अब यहाँ पे वेरिएबल एक्स और वाई मैंने लेके चला हूं, आप, आप जो भी मन करे वो लेके चल सकते हैं, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं आने वाली है आपको। क्लियर, क्लियर है, इस बात से आप सहमत हैं जबरदस्त तरीके से? प्लीज इसको स्क्रीनशॉट मारो फटाफट, जब तक मैं पानी पी लेता हूं, ठीक है। फटाफट तरीके से स्क्रीनशॉट लीजिए।
चलो ठीक है सर, अब जरा इसके सॉल्यूशंस के बारे में बात करते हैं कि इसका सॉल्यूशंस कैसे, कैसा होगा। सर इन्फानाइट्स होंगे, सर यूनिक सॉल्यूशंस मिलेगा, या फिर बात करें तो सर क्या एक भी सॉल्यूशन नहीं मिलेगा। तो मैं मान लेता हूं कि आपको जो linear equation in two variable given है, मैं मान लेता हूं x plus y is equal to six है। ये आपको linear equation in two variable given है। क्या ये linear equation in two variable है? हाँ सर, दो वेरिएबल है, दोनों के पावर में वन है एच डी है ना, और ये सर इक्वेट भी हो रहा है सिक्स से। ठीक है सर, तो linear equation in two variable है सर, तीनों कंडीशन यहाँ पे दो, सॉरी ए और यहाँ पे ए बी सी क्या है भैया, ए क्या है यहाँ पे, A is one and B is also one. ठीक है, तो ये sir linear equation in two variable है, क्योंकि यहाँ पे ए, ए बी और सी कैसे हैं, रियल नंबर है, और जो वेरिएबल है उसके पावर में क्या है, एच डी क्या है, वन है, और A does not equal to zero and B does not equal to zero है, यानी linear equation in two variable है। अब इसकी सॉल्यूशंस की बात करूं मैं, तो इसका सॉल्यूशंस कैसे निकाल सकते हो आप, तो एक ही, एक ही मेथड है इसका सॉल्यूशन निकालने का, कौन सा भैया, ग्राफिकल मेथड। ठीक है, ग्राफिकल मेथड, और जो आपको नाइन्थ में काफी अच्छे से मैंने पढ़ाया है। ठीक है, ग्राफिकल मेथड। अब इसका सॉल्यूशंस कैसे निकालते थे आप, बिकॉज आप क्या करते थे, या तो y को in term of x solve कर लेते थे, या फिर x को, ए, ए, या तो y को एक्सप्रेस कर लेते थे इन टर्म ऑफ x में, या फिर x को, ए, ए, x को एक्सप्रेस कर लेते थे इन टर्म ऑफ y में। तो मैं y को ही कर लेता हूं, देन यहां से क्या आ जाएगा, y is equal to six minus का x के बराबर। अब मैं क्या करता था, एक लॉन्च बॉक्स बनाता था भैया, एक लॉन्च बॉक्स बनाता था बोला, ठीक है, और उस लॉन्च बॉक्स में क्या करता था मैं, जरा ध्यान से समझना, उस लंच बॉक्स में मैं क्या करता था भाई, यहां पे रख देता था x और देन यहां पे रख देता था नीचे y। क्लियर ना। अब मैं क्या करता था, इस x की वैल्यू पुट करता था और y की वैल्यू मैं यहां से निकालता था। तो जरा पुट कर करके बताइए जरा फटाफट कि क्या क्या आ रहा है। ठीक है, x इज इक्वल टू अगर मैं रख रहा हूं, अगर x is equal to one then y is equal to five, x is equal to two then y is equal to four, x is equal to three then y is equal to three, x is equal to four then y is equal to two, x is equal to five, x is equal to five then y is equal to, y is equal to one, x is equal to six then y is equal to zero. तो यहां से मेरे को कुछ वैल्यूज मिल गई। अब मैं क्या करता था भाई, ग्राफ ड्रॉ कर लेता था, ग्राफ ड्रॉ कर लेता था बोला, ठीक है, तो ग्राफ ड्रॉ कर लेते हैं, आइए देखिए जरा, ठीक है, थोड़ा और नीचे ही रखता हूं इसको, है ना, थोड़ा और नीचे ही रखता हूं बोला, ठीक है, क्योंकि पॉजिटिव वैल्यू लिया है अपन ने, ठीक है। तो यहाँ क्या है भैया, जीरो, ये आपका ओरिजिन, इधर वाई एक्सिस है आपका, this one is x axis, ठीक है, this one is x dash, this one is y dash, clear. तो सर आपने क्या, this one is one two three four five six seven seven eight nine and ten, ठीक है। Then sir one two three four five six seven eight and nine, ठीक है। तो अब रिप्रेजेंट कर लेते हैं सर, क्या क्या रखा अपन ने सर, आपने रखा है, पहला क्या रखा है sir, x is equal to one then y is equal to, x is equal to one then y is equal to five, यानी x is equal to one then y is equal to five, यानी सर कुछ यहां पे है ना, यहां से जाएगा, थोड़ा टेढ़ा हो रहा है, रिप्रेजेंट पूरा प्रॉपर ग्राफ पे नहीं कर रहा है ना इस वजह से, ठीक है। Then sir x is equal to two then y is equal to four, x is equal to two then y is equal to four, यानी सर यहां कहीं, ठीक है। अब ये, ये रिप्रेजेंटेशन कैसे होता है, ऐसे, ठीक है, बहुत लोगों को ये भी ध्यान नहीं होगा तो मैं बता रहा हूं, ठीक है। Then sir x is equal to three, यानी x में आपने थ्री चला तो y में क्या मिल रहा है मेरे को, three, then x is equal to three then y is equal to three, यानी यहां पे आएगा पॉइंट, क्लियर है sir. X is equal to four, x में आपने फोर चला then y is equal to two, यानी सर y में मेरे को टू, यानी ऐसे आ रहा है ग्राफ, ठीक है। Then sir x is equal to five then y is equal to one, x is equal to five then y is equal to one, यानी यहां पे x यहां पे जीरो, सिक्स पे जीरो, यानी सर ग्राफ कुछ ऐसे आएगा और ऐसे निकल के चल जाएगा। मतलब क्या बोला मैंने, जरा ध्यान से समझना कि यहाँ पे ग्राफ अगर आप देखना चाहोगे तो ग्राफ कैसा बन जाएगा भैया, छोड़ो ऐसे ही ड्रॉ कर देता हूं, ऐसे कुछ आएगा और ये सिक्स से निकल के चला जाएगा, ठीक है। इसी पॉइंट पे मान लो यहाँ पे ये सारे पॉइंट्स हैं, ठीक है, प्रॉपर ग्राफ नहीं बना रहे हैं ना, इस वजह से ये हो रहा है, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट से निकल के ये चला जाएगा। तो यहाँ पे आपको अगर सॉल्यूशन और ऊपर भी ऐसे निकल के चला जाएगा, तो अगर इसके सॉल्यूशन से अगर आपको पूछा जाए कि बताइए इसके कितने सॉल्यूशंस होंगे, तो आप बताइए क्या जवाब दोगे, क्या जवाब दोगे। अब इस ग्राफ पे देखो, ग्राफ को देखो कि कितने सॉल्यूशन हो सकते हैं सर। अभी तो सर अपन ने पॉजिटिव में चला है, नेगेटिव में भी आएंगे तो कुछ ना कुछ सॉल्यूशंस मिलेगा, इधर नीचे भी जाएंगे, सॉरी हाँ, एक्स में नेगेटिव में जाएंगे तो वाई में भी नेगेटिव आ सकता है, पॉजिटिव आ सकता है, तो how many solutions आपको देखने को मिलेंगे यहाँ पे, तो sir infinite number of solution देखने को मिलेंगे। बिकॉज सर क्यों, क्यों देखिए जरा यहाँ पे, आप यहाँ पे एक्स की वैल्यू यहाँ पे पुट करते हुए चलिए, ठीक है, यहाँ पे आपको वाई की वैल्यू मिलते हुए चलेगी। X की वैल्यू पुट करेंगे, y की वैल्यू पुट, अ, मिलेगी, और जिस जो भी आप x की वैल्यू रख देंगे उस इक्वेशन में और y की वैल्यू जो आएगा वो रखेंगे, देन वो इक्वेशन किसके इक्वल हो जाएगा बेटा, जीरो के इक्वल हो जाएगा। तो linear equation in two variable के कितने सॉल्यूशन होते हैं, linear equation in two variables के कितने सॉल्यूशन होते हैं बेटा, इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन होते हैं। कितने सॉल्यूशन होते हैं बेटा, इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन होते हैं। यहां से आपको देखने को मिल जा रहा है, क्योंकि देखिए यहां पे ये लाइन इधर चली गई, अब सर यहां पे इधर भी कहीं ना कहीं एक पॉइंट होगा जिसपे सॉल्यूशन मिलेगा, यहां पे भी एक पॉइंट होगा जिसपे सॉल्यूशन मिलेगा। सर यहां पे ये लाइन अब बढ़ती जाएगी ना, इधर अगर देखा जाए तो सर यहां पे मान लो minus one minus two माइनस थ्री, ठीक है, माइनस वन रखोगे तो देखो माइनस वन जब रखोगे तो सेवन आ जाएगा, यानी यहाँ पे भी आपको सॉल्यूशंस मिलेगा। ऐसे भी बहुत सारे सॉल्यूशन इधर नेगेटिव में भी मिलते हुए चलेंगे क्योंकि ये लाइन ऊपर तक जाएगी, ठीक है। तो इन्फानाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन यहाँ पे सर बहुत सारे सॉल्यूशन देखने को, इसका कोई अंत ही नहीं है सर, ये ऊपर तक जाएगा, ये नीचे तक जाएगा, तो कितने सॉल्यूशंस मिलेंगे, इन्फानाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर सॉल्यूशंस की बात करूँ मैं तो इसके कितने सॉल्यूशंस हो जाएँगे भैया, सॉल्यूशन ऑफ सॉल्यूशंस की अगर बात करूँ मैं किसकी, linear equation in two variable की, तो नोट पॉइंट में लिख लेना कि solution, solution of L E T V यानी linear equation in two variable is, is infinite, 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 infinite number, infinite number of solution, ठीक है। इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशंस इसके होते हैं, बहुत सारे सॉल्यूशन होते हैं, इसका कोई अंत नहीं होता है। जैसे जैसे आप x की वैल्यू पुट करोगे देन y की वैल्यू आपको जीरो मिलते जाएगी। देखो यहाँ पे पुट करके देखो ना, x की वे-, x की जगह यहाँ पे देखो सेटिस्फाई कर लो, x की जगह वन देन y की जगह फाइव। देखो x की जगह आपने क्या बोला सर, वन रख दीजिए, है ना। तो आपको इक्वेशन क्या गिवन था भैया, x माइनस x प्लस क्या था, x plus y is equal to six ना, हाँ, x plus y is equal to six. तो आप बोल रहे हो x, x is equal to one and y is equal to five, ये इसका सॉल्यूशन है। तो ये sir L H S is equal to R H S होना यानी सेटिस्फाई करना चाहिए ये वैल्यू। तो सर x की जगह वन रखो, y की जगह फाइव रखो, देखो यहाँ पे सिक्स आ गया, प्लस का सिक्स प्लस का सिक्स, ठीक है, सिक्स से सिक्स कटा है, जीरो से zero is equal to zero, तो सर सेटिस्फाई कर रहा है। फिर ये वाले भी वैल्यू रखो, ये भी सेटिस्फाई करेगा, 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 यहाँ पे निकालोगे ये भी सेटिस्फाई, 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 सेटिस्फाई करते हुए चला जाएगा। तो इसलिए मैंने यहाँ पे क्या बोला कि एक linear equation in two variable के सर कितने सॉल्यूशंस होते हैं, इनफाइनाइट नंबर्स ऑफ सॉल्यूशन होते हैं। तो ये आपसे एमसीक्यू में पूछा जा सकता है कि how many solutions of a linear equation in two variables, sir infinite number of solutions आपको यहाँ पे विजुअलाइजेशन आराम से बहुत इजीली तरीके से दिख रहा होगा, मस्त तरीके से, ठीक है। और यही अभी तक देखा है आपने नाइन्थ क्लास में, यही अपन पढ़ के आए हैं, ठीक है। अब यहाँ पे बात करते हैं सॉल्यूशंस होता क्या है एक्चुअली में। Sir what is solution, solution what is solution, solution of, solution of L E T V, linear equation in two variable का सॉल्यूशंस क्या होता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे सॉल्यूशंस क्या होता है कि if, if x is equal to alpha and y is equal to beta are solution, are solution of, of ax plus by plus c is equal to zero, यही तो जनरल फॉर्म है आप किसी भी linear equation in two variable का, ठीक है। अगर आप बोल रहे हो कि x is equal to alpha and y is equal to beta, क्या होंगे इस, इस, इस ये जो आपको linear equation in two variable given है, क्या गिवन है, solution of, A x plus b y plus c is equal to zero इसके सॉल्यूशन होंगे। देन देन कब होंगे sir? Then x then a of alpha then a of alpha plus y then b of beta है ना? B of beta plus c is equal to zero. जब मैं x की जगह अल्फा पुट करूँ एंड y की जगह बीटा पुट करूँ तो इस इक्वेशन की वैल्यू, जो भी आपको ये इक्वेशन गिवन था, इसकी वैल्यू क्या निकल के आ जाए भैया? ज़ीरो के इक्वल आ जाए। किसके इक्वल आ जाए बेटा? ज़ीरो के इक्वल आ जाए। देन अपन बोलेंगे कि हाँ x is equal to alpha और y is equal to beta इसके सॉल्यूशन है। तो सॉल्यूशन बेसिकली क्या होता है? सॉल्यूशन एक ऐसी वैल्यू होती है किसी भी linear equation in two variable का कि जब मैं उस सॉल्यूशन की वैल्यू उस इक्वेशन में पुट करूँ देन वो इक्वेशन किसके इक्वल हो जाए बेटा? ज़ीरो के इक्वल हो जाए, इक्वल टू ज़ीरो हो जाए, यानी L H S is equal to R H S हो जाए, यानी zero is equal to zero के बराबर हो जाता है। तो आई होप कि आपको क्लियर हो गया होगा कि व्हाट इज़ सॉल्यूशन और सॉल्यूशन ऑफ़ एलईटीबी की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है, कि ये किसका सॉल्यूशन की बात कर रहे हैं अपन? Linear equation in two variables का, ठीक है सर। अब अपन बात करने वाले हैं, यहाँ तक तो बेसिक्स हो गया, ठीक है, ये अपन ने नाइन्थ क्लास में काफी अच्छे से डील किया है। लेकिन अब यहाँ से अब टेंथ की जर्नी स्टार्ट होती है। अब यहाँ पे आपको linear equation in two variable नहीं पढ़ना है, आपको पढ़ना है यहाँ पे simultaneous linear equation in two variable, या फिर बोला जाए pair of a linear equation in two variable. कि pair of linear equation in two variable क्या होता है एंड साइमल्टेनियस, दोनों एक ही नाम है। साइमल्टेनियस मतलब क्या, एक जैसा, अब पेयर मतलब क्या, जुड़वा। तो जुड़वा अगर होगा तो एक जैसा, ट्विंस जिसको बोलते हैं ना, ट्विंस, इसको ट्विंस, इनको ट्विंस बच्चा पैदा हुआ, यानी एक जैसा जो जुड़वा लगता है वो उसको बोलते हैं साइमल्टेनियस, है ना, एक जैसा, है ना। तो अब आपको यहाँ से जर्नी स्टार्ट होती है साइमल्टेनियस लीनियर इक्वेशन। आपको यहाँ पे आपको क्या पढ़ना है भैया, आपको यहाँ पे linear equation in two variable नहीं पढ़ना, आपको यहाँ पे लीनियर नहीं पढ़ना, ये तो सारे बेसिक्स थे, अपन ने इसमें बेसिक्स टर्म को कवर किया, बेसिक जितने भी आपके थे उसको कवर किया। अपने को अब क्लास टेंथ की जर्नी कहाँ से स्टार्ट होगी, pair of a linear equation in two variable से, ठीक है, कि pair of linear equation in two variable actual में होता क्या है, किसको बोलते हैं pair of linear equation in two variable. उससे पहले क्वेश्चन इस पे प्रैक्टिस जो अपन ने किया उस पे क्वेश्चन जरा प्रैक्टिस कर लेते हैं, जरा आइए देखिए क्या बोल रहा है कि सॉल्यूशन ऑफ, इस पे क्या पूछेगा, solution of a linear equation. बताइए कि इसके के, ये solution so that so that the x is equals to 3 and y is equals to 2, x is equals to 3 and y is equals to 2। जो अपन ने अभी solution of a linear equation in two variable देखा उस पे किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं उसके बारे में अपन चर्चा करने वाले हैं अपन। तो so that the x is equals to 3 and y is equals to 2 is a solution of a of a this linear equation in two variable, ठीक है, 5x माइनस का 3y plus is equal to 9 के बराबर। तो सॉल्यूशंस क्या होता था कि x is equal to alpha and y is equal to beta, कब होता है सॉल्यूशन, किसी भी ax plus by plus c is equal to zero polynomial का, जब मैं x की जगह अल्फा पुट करूँ एंड y की जगह beta, then ax plus by plus c is equal to zero वाले linear equation in two variable का Linear equation in two variable का वैल्यू किसके बराबर हो जाए बेटा? ज़ीरो के बराबर हो जाए। देन अपन बोलेंगे कि हाँ ये इसका क्या है? सॉल्यूशंस है। तो ठीक है, मैं क्या कर रहा हूँ, आप क्या बोल रहे हो कि आप प्रूव कीजिए कि x is equal to three and y is equal to two इसके क्या होंगे बेटा? सॉल्यूशन होंगे। किसके? आपको जो linear equation linear equation two variable given है, वो क्या गिवन है? फाइव एक्स माइनस का three y is equal to nine ठीक है तो मैं x की जगह थ्री पुट कर रहा हूँ एंड y की जगह टू देन ये पूरा जो इक्वेशन है किसके इक्वल हो जाना चाहिए? ज़ीरो के इक्वल होना चाहिए। ठीक है सर। तो फाइव इंटू का थ्री माइनस का थ्री इंटू का two is equal to nine के बराबर। क्लियर ना? हाँ सर क्लियर है। देन सर यहाँ से क्या जाएगा? 15 माइनस का 6 is equal to nine तो 9 is equal to nine के बराबर 9 से 9 गया then zero is equal to zero sir zero के इक्वल हो गया तो क्या हो जाएगा? X is equal to three and y is equal to two इसके क्या हो जाएँगे? सॉल्यूशन हो जाएँगे। और ये कैसा इक्वेशन है आपको? Linear equation in two variable तो मैंने क्या बोला कि sir linear equation in two variable के इन्फानाइट नंबर्स ऑफ़ सॉल्यूशन होते हैं। Sir infinite numbers of solution होते हैं। ठीक है सर अब सर अब दूसरा सॉल्यूशन जरा बताना इसका। दूसरा सॉल्यूशन क्या हो जाएगा? Sir x is equal to आप रख लो ज़ीरो है ना? And y is equal to sir आप रख लो माइनस का थ्री ये भी इसका सॉल्यूशन होगा। हाँ सर बिल्कुल होगा, क्योंकि x की जगह आप ज़ीरो पुट कर दोगे तो ये टर्म ज़ीरो और y की जगह माइनस थ्री देन ये हो जाएगा प्लस का nine then plus nine is equal to nine L H S equal to R H S के बराबर। तो इसीलिए मैंने बोला कि जितने भी linear equation in two variable होते हैं, उसके कितने सॉल्यूशन होते हैं बेटा? इन्फानाइट नंबर्स ऑफ़ सॉल्यूशन होते हैं, बहुत सारे सॉल्यूशन होते हैं, बहुत सारा सॉल्यूशन होता है। अब तो सर ये आपको मान लीजिए इंटीजर्स वैल्यूज़ पे हो रहा है, इस फ्रैक्शनल वैल्यू भी आएँगे डेसिमल्स वैल्यू भी आ सकते हैं। ठीक है तो आप सोचने के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। इसका ग्राफ कैसे जाएगा? एक स्ट्रेट लाइन जाएगा तो उस पर बहुत सारी वैल्यू सेटिस्फाई कर सकती है। क्लियर ना? ठीक है सर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको क्या बोला गया है? So that the x is equal to three and y is equal to two is a solution of x plus five is equal to five का। ठीक है तो भैया क्या करेंगे? आपको equation linear equation two variable क्या गिवन है? X plus five is equal to five और क्या बोला जा रहा है कि आप प्रूव कीजिए कि x is equal to three and y is equal to two इसके क्या होंगे बेटा? सॉल्यूशंस होंगे। तो ठीक है, x की जगह मैं टू थ्री पुट कर रहा हूँ एंड y की जगह टू तो ये इक्वेशन किसके इक्वल होना चाहिए? ज़ीरो के इक्वल देन सर थ्री प्लस का two is equal to five then sir five is equal to five दोनों तरफ़ पॉजिटिव है zero is equal to zero then sir H S equal to R H S L H S is equal to R H S then sir क्या बोल सकते हैं? X is equal to three and y is equal to two is a solution of x plus five is equal to five का। ठीक है, अब इसका अनदर कोई भी सॉल्यूशन हो सकता है क्या? बिल्कुल हो सकता है सर। क्या हो सकता है सर? X की वैल्यू ज़ीरो रख दें, ये y है, ये फाइव नहीं है बेटा, बहुत बच्चों को लगेगा कि फाइव है, ये y है। ठीक है, दूसरा सॉल्यूशन इसका सर बताना, सर x की वैल्यू ज़ीरो रख दो y की वैल्यू फाइव रख दो, ये भी इसका सॉल्यूशन होगा क्योंकि ये भी सेटिस्फाई कर रहा है। और सर और सर कोई, सर x की वैल्यू फाइव रख दो, y की वैल्यू ज़ीरो रख दो, ये भी सेटिस्फाई कर रहा है। ठीक है, तो इसलिए linear equation in two variables के कितने सॉल्यूशन होते हैं बेटा? इनफाइनाइट नंबर ऑफ़ सॉल्यूशन होते हैं, बहुत सारे सॉल्यूशन होते हैं। ठीक है, तो यहाँ तक आपका बेसिक्स टर्म खत्म हुआ। नेक्स्ट लेक्चर से अपन स्टार्ट करने वाले लेक्चर टू से, Simultaneous linear equation in two variable के बारे में, और उसमें जानेंगे कि simultaneous linear equation in two variables क्या होते हैं and sir simultaneous linear equation in two variable या फिर pairs of linear equation in two variable बोले, इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है, क्या दोनों एक ही होते हैं, अलग अलग होते हैं, तो क्या होते हैं, इसके बारे में अपन नेक्स्ट लेक्चर में चर्चा करने वाले हैं। आई होप कि ये लेक्चर आपको काफी अच्छे से पसंद आएगा, तो प्लीज वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, एंड अभी तक आपने अपने चैनल अद्वैत एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज जाकर सब्सक्राइब बटन पे हिट करें, साथ ही साथ बेल आइकन को हिट करना ना भूलें ताकि बिना किसी पूछे हर एक अपडेट आपको मिलता रहे। बाबा टेक केयर एंड जय हिंद। मिलता हूं बहुत जल्द नेक्स्ट लेक्चर में, अभी के लिए इतना ही। Love you guys, take care.